बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। मोहसिन एक बार फिर आप लोगों के साथ E N G two zero one business technical English writing की जो हमारी असाइनमेंट नंबर थ्री आई हुई है उसके साथ हाजिर है। दोस्तों उम्मीद है आप लोगों को मेरा चैनल पसंद आया होगा और आप मेरे चैनल से काफ़ी कुछ सीख भी रहे होंगे। <clears throat> जिन लोगों ने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो जल्दी से मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो जो है वो उन लोगों तक पहुंच सके और वो भी उन वीडियो से काफ़ी कुछ सीख सकें। दोस्तों हो सकता है मेरी वीडियोस के अंदर आपको कोई ही कोई माइनर सी मिस्टेक्स नज़र आ जाएं तो आप लोग उसको अपने एंड पे ठीक कर लिया करें। अगर किसी को फिर भी कोई कन्फ्यूजन बाकी रह जाती है तो डिस्क्रिप्शन के अंदर मेरा नंबर दिया हुआ है, आप लोग मेरे साथ कांटेक्ट कर सकते हो और मैं इंशाल्लाह कोशिश करूँगा कि आपकी जितनी भी क्यूरीज होंगी रिगार्डिंग the assignments और जी डी बी और क्विज़ उनको रिजॉल्व करूँ। दोस्तों हमारी ये जो आज की असाइनमेंट है E N G two zero one business and technical English writing, उसमें हमें दो क्वेश्चन पूछे गए हैं, मतलब हमारी दो रिक्वायरमेंट्स हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, suppose you are working a sale manager and you want to introduce your new washing machine in the market, how will you use the following visual aid for advertisement promotion of your washing machine. Uh, जब भी हम लोग कोई advertisement करते हैं हम लोग विजुअल एड का इस्तेमाल करते हैं। In the given question the supervisor asked for us कि हम इन जो visual aids दिए गए हैं इनका कैसे इस्तेमाल करेंगे। Note, use all three visual aid for the advertisement and promotion, photograph, table and pictograph. Second question है, the T V channel wants to conduct a survey, gauge the publicity uh, of its program and to check the popularity level among the youth. Being the reporter of the channel, you are required to write down uh, an empirical uh, research report uh, with its superstructure element on the basis of this survey. हमने एक सर्वे कंडक्ट करना है और इसका जो रिजल्ट है वो हमने बीइंग अ रिपोर्टर अपने चैनल को सबमिट करना है और इस रिपोर्ट में बताना है the popularity level of the youth. दोस्तों ये हमारे पास दो क्वेश्चन है, आइए हम लोग इसके SOLUTION की तरफ। इसका अब पहला जो क्वेश्चन है उसका SOLUTION किस इस तरीके से है कि हमें तीन विजुअल एड दिए गए थे, उसमें एक फोटोग्राफ था और एक टेबल था और एक पिक्टोग्राम था। फोटोग्राफ का क्या है जी? फोटोग्राफ है, this is an important visual aid that the advertiser use his or her advertisement. ये एक बहुत अहम मतलब विजुअल एड है जिसको कोई भी जो है अपनी advertisement के अंदर इस्तेमाल करता है। किस लिए इस्तेमाल करता है जी? Photograph is used to convey the exact meaning of the product and services which we want to sell the customer. कि वो एग्जैक्ट मीनिंग बताती है आपकी उस प्रोडक्ट या सर्विस के बारे में जो आप उसको बेचना चाहते हो। लाइक that इस पिक्चर के अंदर देखें एक तस्वीर बनी हुई है। इस तस्वीर में हमें एक वॉशिंग मशीन दी गई है। I have pasted this picture with context of our question because in the question we are selling a washing machine that is newly launch into the market, so that I have choose this picture. तो इसका ये है कि अब ये जो पिक्चर दी हमें दी हुई है, इसके ऊपर क्लियरली हमें देखें एक बॉफ जो है वो एक ब्रांड है, हमें तो एक ब्रांड मैसेज कन्वे हो रहा है। और दूसरा यह है कि इसके ऊपर वॉशिंग मशीन बनी हुई है और उसके ऊपर ये जो मछलियाँ बनी हुई हैं वाइट कलर की, it means कि if we are using that machine the cleaning level of the clothes is very clear, कि हमारे जो कपड़े हैं वो बिल्कुल क्लियर धुलेंगे इस वॉशिंग मशीन से। This picture convey this message to the customer that want to purchase a washing machine. जो इसको परचेज करना चाह रहे हैं उनके लिए ये एक बहुत अहम मैसेज है और एक बहुत अहम तस्वीर है जो लोग मतलब मशीन ख़रीदना चाह रहे हैं और अपने कपड़े जो है वो साफ़ सुथरे धोना चाह रहे हैं। तो हम कह सकते हैं कि जो फोटोग्राफ है वो हम इस्तेमाल करते हैं to convey the exact meaning of that product or service which we want to sell to the customer. ये तो हो गया जी फोटोग्राफ। अब आ गया जी टेबल। अब टेबल क्या करता है जी? This is an important visual aid that the advertiser use in his her advertisement. It is basically used to compare the values of different product and services, and it clearly tell the customer which product is ideal and affordable for him or her. ये basically हमें comparison बताता है between two products कि which product is ideal for him and which product is affordable for him and which product is conveniently uh, available conveniently available for him. और ये सारी चीज़ें हमें जो है वो टेबल uh, बताता है। और टेबल जो है बेसिकली हम लोग कंपैरिजन के लिए यूज़ करते हैं। और ये कस्टमर जब कोई भी प्रोडक्ट खरीदता है, first of all they compare each product which is available in the market, then they have to purchase this product. अगर वो कंपेयर नहीं करता it means कि वो ठीक से रेगुलर कस्टमर नहीं है, बल्कि उसने फर्स्ट टाइम प्रोडक्ट परचेज किया और बस।
उसके बाद वो रेगुलर कस्टमर भी नहीं है। तो यहाँ पे इसके अंदर मैंने एक टेबल लिया है, उस टेबल के अंदर जो है मैंने दो प्रोडक्ट लिए हैं, एक एरियल का वॉशिंग जेल लिया है और दूसरा एरियल का वॉशिंग लिक्विड लिया है। और साइड पे जो है लेफ़्ट साइड पे मैंने कुछ चीज़ें ली हैं जिनको मैं कंपेयर करूँगा उन दोनों प्रोडक्ट के लिए। यहाँ पे है clean brilliantly even a cloud wash, इसमें देखें दोनों जो हैं वो बेहतरीन काम करते हैं। लेस मैसिव है, जो एरियल वॉशिंग जेल है वो ठीक मतलब नहीं करता, और on the other hand Ariel washing liquid जो है वो ठीक करता है। इजी डोजिंग है जी, यहाँ पे जो है एरियल वॉशिंग जेल ठीक काम करता है और एरियल वॉशिंग लिक्विड जो है वो ठीक नहीं चलता। Easy to store, easy to store आसानी से हम एरियल जेल को स्टोर कर सकते हैं, जो लिक्विड है उसकी जो लाइफ है वो कम है, इसलिए हम उसको स्टोर नहीं कर सकते। तो अब टेबल से जो है एक तो हमें कंपैरिजन हो गया और दूसरा हमें एक जो प्रोडक्ट है which we want to purchase उसके बारे में हमें पता भी चल गया कि इसके क्या क्या फीचर्स हैं। तो टेबल हम इसलिए यूज़ करते हैं। इसके बाद पिक्टोग्राफ है। पिक्टोग्राफ क्या है जी? Pictograph is another visual aid and it likes a bar chart or another thing like that. It tells the customer about the product and services and their satisfaction uh, level graphically. Graphically हमें चीज़ों को अब यहाँ पे भी देखें जी, uh, मैंने एक क्वेश्चन uh, लिया है, how much you save an annual cleaning, कि आप कितना बचा सकते हो जी uh, अगर आप यूज़ करते हो डिफरेंट चीज़ें। यहाँ पे लिक्विड है, कैप्सूल है और पाउडर है। तो अगर हम लिक्विड यूज़ करते हैं तो यहाँ पे देखें जी टॉप स्कोरिंग ब्रांड है, ग्रेटर वैल्यू है और लोएस्ट स्कोर है। तो अगर हम लिक्विड यूज़ करते हैं तो हमारा जो है टॉप स्कोरिंग ब्रांड उसके ज़रिए हम लोग थर्टी डॉलर तक या थर्टी रुपीज़ तक एनुअल कॉस्ट बचा सकते हैं। अगर हम इसी तरह ग्रेटर वैल्यू यूज़ करते हैं तो उस पर इतनी, और अगर हम दूसरा लोअरेस्ट स्कोर वाला कोई लिक्विड यूज़ करते हैं तो उस पर हम लोग इतने बचा। इसी तरह कैप्सूल्स हैं, अगर हम लोग कैप्सूल्स यूज़ करते हैं for cleaning their wash home या कुछ भी एनीथिंग एल्स तो उस पर हम इतना बचा सकते हैं। अगर हम पाउडर यूज़ करते हैं तो हम पाउडर पे इतना बचा सकते हैं। And that is pictogram or bar graph that clearly a user how much they save money in the year. तो ये था जी हमारा फर्स्ट क्वेश्चन जिसमें हमसे पूछा गया था कि हमने जो थ्री विजुअल एड हैं, फोटोग्राफ, tables एंड पिक्टोग्राफ, उनके बारे में बताना है। तो मैंने जो है तीनों के पिक्चर्स भी लगा दिए ताकि आप लोगों को और ज़्यादा मतलब इस कॉन्सेप्ट के अंदर क्लियरिटी आए। नेक्स्ट क्वेश्चन था जी हमारा वो ये था कि हम लोगों ने जो है एक टीवी चैनल के रिपोर्टर हैं और being a reporter we want to conduct a survey to check the popularity level of the youth age in the advertisement, और उसकी हमने फिर एक एम्पिरिकल रिपोर्ट सबमिट कर करनी है आफ्टर कंक्लूडिंग the survey. तो उसको मैंने क्या किया है जी, to write the empirical research report following step are necessary. These steps include, किसी भी empirical research report को लिखने के लिए हमारे जो है वो ये पाँच छः स्टेप्स हैं, इनको हमें फॉलो करना पड़ता है और after following that we are able to write an empirical report. और यहाँ पे पहला जो है वो Introduction है, दूसरा जो है वो Objectives हैं, और तीसरा जो है Methods है, और फोर्थ जो है Results है, फिफ्थ जो है Conclusion है, और लास्ट में जो है रिकमेंडेशन है। Introduction मीन्स कि हमने जो स्टडी को कंडक्ट कर रहे हैं उसका Introduction देना। ऑब्जेक्टिव मीन the stated जो हमारी स्टडी है उसके ऑब्जेक्टिव देने हैं। Methods that we use to conduct this empirical research. At the end we uh, have give some uh, results to that study and we conclude that study with some recommendation. तो ये हमारा जो है uh, एक समझ लें empirical research report राइटिंग के कुछ स्टेप्स हैं। तो हमने लिखनी कैसे है जी Introduction में, we are living in the society, everyone communicate with each other. हम एक सोसाइटी में रह रहे हैं और एवरी हर जो बंदा है वो एक दूसरे के साथ कम्युनिकेट करता है to and engage in some activities, और हर बंदा जो है किसी न किसी एक एक्टिविटी के अंदर इंगेज्ड है to live in the society, उस सोसाइटी के अंदर रहने के लिए। So in this society everybody doing something, हर बंदा जो है कुछ ना कुछ कर रहा है। ऑब्जेक्टिव क्या है जी, the main objective of this study या survey is to check the popularity level among the youth in the publicity और advertisement. कि इसका ऑब्जेक्टिव जो है वो ये है कि हम चेक करें कि हमारा जो यूथ है उसका जो पॉपुलैरिटी लेवल है वो कितना है इन पब्लिसिटी और एनीथिंग एल्स, आप किसी भी चीज़ में चेक कर सकते हो। मेथड क्या है जी, close questionnaire is use to collect the data from respondent. इसके लिए हम एक क्वेश्चनियर यूज़ करेंगे, वो हम डिस्ट्रीब्यूट करेंगे among the respondent and we tell him to fill out this questionnaire and we will collect them and put into the computer and analyze those questionnaire of the study to check out the popularity level. और फिर हम उससे हम पॉपुलैरिटी लेवल चेक करेंगे of the youth into the advertisement और पब्लिसिटी। फोर्थ पे Results की हमने बात की। The overall results of the study is that there is almost sixty percent of the young youth involve in the advertisement. Fifth पे था Conclusion का, तो Conclusion के लिए मैंने लिखा है it is conclude that the analysis of collected data from different age respondent show that the majority of the respondent are involve in the advertisement. तो ये हमारा Conclusion हो गया। रिकमेंडेशन में being a research I recommend that the new and the young talent should be involve in the new advertisement message. अगर हम कोई नया मैसेज बना रहे हैं advertisement के लिए तो उसके अंदर यूथ लोगों को या नए टैलेंट को लेकर आना चाहिए। ये हमारी रिकमेंडेशन हो गई। दोस्तों ये थी हमारी assignment E N G two zero one business and technical English writing के हवाले से।
उम्मीद है सब लोगों को समझ आ गई होगी। जिन लोगों को समझ नहीं आई वो मेरे साथ contact कर लें, डिस्क्रिप्शन के अंदर मेरा नंबर दिया हुआ है। और जिन लोगों ने अभी तक मेरा चैनल नहीं सब्सक्राइब किया वो जल्दी से मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें। Thank you very much दोस्तों, अल्लाह हाफिज़।